इन दौर में जेल विभाग द्वारा जेल के नजदी की पेट्रोल पंप का शुभारम हुआ ये पेट्रोल पंप जेल विभाग द्वारा ही बनाया गया है वहीं इसके करमचारी जेल के कैदी ही रहेंगे पेट्रोल पम्प का शुभारम जेल डीजी अर्विंद कुमार के हाथों किया गया इंदोर पुलिस त्वारा शहर में पहले से ही पुलिस पेट्रोल पम्प संचालित किये जा रही है वही जेल विभाग ने भी यह कॉंसेप्ट आज से शुरू किया है जहां जेल विभाग त्वारा नया पेट्रोल पम्प बनाया गया जिसका शुभारम जेल डीजी अर्विंद कुमार के हाथों किया गया इस पेट्रोल पम्प की खासियत यह है कि इस पेट्रोल पम्प पर सभी कर्मिचारी जेल के ही कैदी है यह वह कैदी हैं जो 15 वर्षों से अधिक की सजा काट चुके हैं और इनका आच्रन भी अच्छा है ऐसे कैदियों को यहां का कर्मचारी बनाया गया है पत्रकारों से चर्चा में अर्विंद कुमार ने बताया कि यह एक अच्छा कॉंसेप्ट है हमारे द्वारा लागू किया क्या है यहां बंदियों को भी रोजकार मिला है यह अन्निवे वागव खास्तों पुलिस वागव यह कॉंसर्ट बहुत पुराना है और वहीं से एधा वेलफेर मेजर और पब्लिक की सुवधा के लिए और हमारे कर्मचारियों के लिए उनके प्रक्षों के लिए कुछ- बहुत अमिनव प्रयास है और इसके लिए इंदौर जेल प्रशासन और इंडियन ओयल को मैं बहुत बहुत दन्यवाद और बहुत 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 हाई हाँ अभी अभी यह देपालपूर रोड पे सावेर रोड पे अभी उसमें समय लगेगा क्योंकि अभी बजटी कालीन योजना है बढ़ हाँ एक चीज जो 15-20 साल से रुकी हुई थी उसको अब हम शुरुवात करने जा रहे हैं लोग यह दो लिए हम लोगों फुली जेल के हैं नो बंदी है नो यहाँ पर रहे हैं तो यहाँ पी हमें क्या रोजगार मिल गया वेसे पेट्रोल पंप नहीं था तो रोजगार डोड़ने में बहुत परशानी का सामना कटना पड़ता था किसी को भी हम बोलते थे गो जेल में 15 वर्षों से जेल में हूँ, मेरे एक मटर केस में हूँ, अच्छा लग रहा है और बहुत खुश है हम लोग, क्या हमें बड़े रोजगार भी मिल गया और खुली जेल भी यहीं पर रहे है इंद और के सावेर रोड पर बन रही जेल को अभी बनने में थोड़ा टाइम लगीगा, जिस पर जेल डीजी का कहना है कि वह लंबा प्रोजेक्ट है, अभी उसको बनने में और समय लगीगा, उसमें टेंडर होना है जो अभी बकाया है, बीर रपोर्ट, मृदुभाशी नि पूले.